हेलो गाइस, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का हमारी न्यू वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पावर ऑफ compounding के बारे में। इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि आपका attitude towards power of compounding को लेकर डेफिनेटली चेंज हो जाएगा। तो और वक्त ज़ाया ना करते हुए let's get started. According to the great scientist Albert Einstein, compounding is the eighth wonder of the world. और जो इसे समझता है वो कमाता है, और जो इसे नहीं समझता वो चुकाता है। सो गाइस, चलो पावर ऑफ compounding को एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान लीजिए चिंटू एक बच्चा है और उसे पॉकेट मनी की ज़रूरत है। तो चिंटू अपने मॉम और डैड के पास जाता है और उनके पास दो ऑप्शन रखता है। ऑप्शन वन कि उसे per month three thousand rupees as pocket money मिले, और ऑप्शन टू कि चिंटू को महीने की पहली तारीख को एक रुपये, महीने की दूसरी तारीख को दो रुपये, तीसरी तारीख को चार रुपये और ऐसे ही करते हुए वो अमाउंट रोज़ डबल होती जाए। तो महीने के एंड में जाकर जितने रुपए होते हैं उतनी पॉकेट मनी उसे मिले। सो गाइस, आप होते तो इसमें से कौन सा ऑप्शन चूज़ करते? मोस्टली लोग फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज़ करते जिसमें हंड्रेड रुपीज़ पर डे की पॉकेट मनी मिल रही थी। पर यहीं मैजिक स्टार्ट होता है पावर ऑफ compounding का। केस टू में जहाँ पे एक तारीख को एक रुपये, दो तारीख को दो रुपये, तीन तारीख को चार रुपये और ऐसे ही अमाउंट डबल होती जा रही थी, उस केस में महीने की तीस तारीख को चिंटू के पेरेंट्स को fifty three crore sixty eight lakh seventy thousand and nine hundred and twelve rupees as a pocket money देनी होगी। ऑल्दो चिंटू को इतनी पॉकेट मनी तो सपनों में भी नहीं मिल सकती, पर आप सभी पावर ऑफ compounding को समझकर अपने पेरेंट्स के और अपने सारे सपने सच कर सकते हैं। Practically it is impossible to get hundred percent interest, but in reality पच्चीस से तीस परसेंट इंटरेस्ट ज़रूर मिल सकता है। और कई ऐसे stocks भी हैं जिन्होंने बीते कुछ समय में हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स दिए हैं। आइए एक रियल एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। अगर आपने बाईस जून दो हज़ार बीस को अडानी एंटरप्राइज के शेयर खरीदे होते, जिसके एक शेयर की प्राइस एक सौ चौवन थी एंड आपने सौ शेयर खरीदे होते, यानी one fifty four into hundred यानी पंद्रह हज़ार चार सौ के सौ शेयर खरीदे होते, तो इस साल बाईस जून दो हज़ार इक्कीस में उस एक शेयर की कीमत एक सौ चौवन से बढ़कर एक हज़ार पाँच सौ इकतालीस हो जाती, यानी दस गुना बढ़ जाती और आपके पंद्रह हज़ार चार सौ के सौ शेयर की कीमत दस गुना बढ़कर एक लाख चौवन हज़ार रुपये हो जाती। ऐसे और भी कई stocks हैं जिन्होंने बीते कुछ समय में हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स दिए हैं। सो गाइस, आज की वीडियो देखकर आपको compounding की ताकत का एहसास तो हो गया होगा। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आई होगी और इसी तरह के फाइनेंस या ShareMarket से रिलेटेड वीडियोस के लिए प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और SUBSCRIBE करें हमारे यूट्यूब चैनल earlyinvestment को।